तो मुवी स्टार्ट होती है जहाँ पर एक आदमी नशे की आलत में अपने घर की और जा रहा होता है और जब वो अपने घर पहुंसता है तो वो देखता है कि चारो तरफ हंदेरा है और वो अपने मेन कमरे की तरफ बढ़ता है जहाँ पर वो देखता है कि उसका सवान बिख और इस अजीब से दिखने वाले आदमी के अंदर काफी ताकत थी और वो इस दूसरे आदमी को बढ़ी आसानी से मारने लगता है और उसके गले में काफी जोर से काटता है और इस दूसरे आदमी की स्किन बदलने लगती है और यह इंफेक्टिड होकर वही पर मर जाता है और और इस आदमी को मारने के बाद इस आदमी की बोड़ी मिट्टी की तरह बनने लगती है और यह आदमी नीचे बैट कर तूटने लगता है और अब पुलिस इस केस पर इन्वेस्टिकेशन करती है जहाँ पर हमको दिखायाता है डेटेक्टिव जोंग यहाँ पर एक डॉक्टर उनको बताता है कि इस आदमी की जान एक सेल्फिस पॉईजन से हुई पर रिकॉर्ड चेक करने में पता लगता है कि यह जो आदमी मिट्टी हो बदल गया इसकी डेट ती महीने पहली हो चुकी थी और अब कुस दिन बीतने के बार हम को यह औरत दिखाई आती है इस औरत का नाम होता है इस जिन यहाँ पर जिन का इंटर्विव चल रहा होता है दरासल जिन ने हाली में एक किताब पबलिश करी जिसमें काफी अजीब बात लेगी थी जादो टोना और मैजिक से रिलेटेड और यह आरजी जिन की किताब को इतना सीरियसली नहीं लेता और यहाँ पर इस इंटर्विव में लोग लाइप कमेंट कर रहे थे कि तभी यहाँ पर एक कौन कनेक्ट होता है यहाँ पर एक आदमी कहता है कि मुझको जिन से बात करनी है और जब जिन उससे बात करती है तब यह आदमी कहता है कि कुछ समय पहले वो अजीब सा मडर हुआ था उसके बारे में मैं जानता हूँ और मैं तुमको एक इंटर्विव देना चाहता हूँ दरासल जिन एक रिपोर्टर होती है और यह आदमी जिन को अपने डिटेल बेजता है और जब जिन अपने ओफिस पॉंस दी है तब उसका कैमरा में उसको लड़की से मिलवाता है इस लड़की ने भी न्यू जोब एटेंड करी अब जब जिन अपने ओफिस जाती है दरहसल डेटेक्टिव जू जिन का हस्पेंड था और वो साथ मना करता है जिन से कि तुम उस आदमी का इंटर्व्यू नहीं लोगी पर जिन उसकी बात को टाल देती है और जूं के जाने के बात केम उसको एक वीडियो दिखाता है इस लड़की का नाम होता है सोजिंग जिन पहले भी इस लड़की से मिल चुकी है और जिन की बुक में इसी की बारे में लिखा है कि तभी हमको एक सीन दिखा जाता है कि जहां पर जिन एक बार में जाती है और वो कुछ पीने का ओडर करती है कि तब एक आदमी उस पर हमला कर देता है और तब यह वहाँ पर सोजी ना कर उसको बचा लेती है पर यह सिर्फ जिन का एक सपना था असल में उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था और अब जिन उसी आदमी का इंटर्विय लेने के लिए तयारी करती है और यहाँ पर जुंग अपनी वाइफ के लिए काफी टैट सेक्यूरिटी रखता है और जब वो आदमी आता है तो सब यह लोग एकदम सतर को जाते हैं यह आदमी एकदम शान्त था और इस आदमी का नाम था पार्क कहता है कि कोई बात नहीं तुमको आगे यकीन हो जाएगा पार कहता है कि मैं तीन लोगों को लगता है पर वो जाते ही जाते जिनके गले पर चाको रब देता है और पूरे पुलिस वाले चोकनना हो जाते हैं और ये जिन को लेकर बाहर जाने लगता है कि तब ही जेसी इदर पर पूरे लाइफ टेलीकास्ट करती है और बाहर जाकर जिन देखते हैं कि पार्क के हाथों म और इस company का main chairman वो यहाँ पर नहीं होता क्योंकि उसको शुगर की problem थी इसलिए उसकी जगापर उसकी लड़की इस company को समालती है इस लड़की का नाम होता है मी मी दोगों से कहते कि घवराओ मत हमारे साथ कुछ भी नहीं होने वाला हमारे पास काफी tight security है और अगर आप लोगो को और चाहिए तो मैं और security दोंगी और यहाँ पर CEO काफी घवरा आता है क्योंकि उस killer ने CEO को पहले मारने की धंकी दी थी और अब protective June मी के पास आता है उससे य परसनल रिजन नहीं बता सकते अब किंग और चों तोनों को नहीं मालूम था कि आखरी किस type का murder है और अपने इनी सवालों को लेकर वो एक प्रोफेसर के पास जाते हैं जहां पर यह प्रोफेसर समझाता है कि यह एक खाला जादू है जो की इंडोनेशिया में होता है इस ज चैमन है और अगर हमने उसको धूड कर रोक दिया तो सब कुछ अपने आप ही बंड हो जाएगा है और इस टास्क पूरा करने के बाद वो अजाद हो जाता है और मिट्टी बनकर तूट जाता है और जब जिन अपने घर पहुंसती है तब उससे मिलनी जैसी आती है जैसी उ अपने अपने बुक में लिखा था सोजिन के बारे में, almost वो सच है, तब जिन बॉलती है हाँ, सोजिन मेरी फैमिली की तरह है, और जिन का एक साथ ही जिसका नाम था किम, वो एक आदमी के पास आये था। उस फार्मसोटिकल कमपनी में क्या हुआ था? उसके बारे में पता करने ग्रासर ये आदमी उसके बारे में सब कुछ जानता था और इसने कोई और दूसरा गलत काम किया था इसके वएसे ये जील में था पर किम को उससे कोई मतलब नहीं किम को बस ये जाना था कि आकिन उस फार्मसोटिकल कमपनी में क्या हुआ था तब ये आदमी बताता है कि वो फार्मसोटिकल कमपनी एक सीक्रिट दवाई बना रही थी और उस दवाई को टेस्ट करने के लिए ऐसे लोगों को चुना था जो कि काफी गरीब थे और उनको काफी अच्छा वैसा देकर उनकी उपर एक्सपेरिमेंट किया और हर एक आदमी की हुटी में उसका नंबर और नाम लिखा होता था और मैं ही वो आदमी था जो कि उनको इंजेक्शन देता था मुझको जैसा कहा जाता था मैं वैसा ही करता था तब किम पूसता है तुमने कितने लोगों को वो दवाई थी तब ही आदमी गिन के बताता है एक, दो, तीन, चार, बाच, छे, साथ, आ, नौ, तस तब किम को लगता है कि वो सिर्फ 10 लोग है तब ही आदमी बताता है कि वहाँ पर 10 गुरुप थे और हर एक गुरुप में 10 लोग थे यानि कि टोटर मिलाकर 100 लोगों पर ये एक्सपेरिमेंट किया गया और ये बहुत सुनकर किम एकदम चौक जाता है और पार्क ने कहा था कि आज के दिनी उस फार्मसूटिकल का सीओ मरेगा इसलिए आज उस फार्मसूटिकल कमपनी में काफी भीड थी जापर जाएतर रिपोर्टर और सेक्योर्टी गार्ट थे वो सीओ को बचाने के लिए और ये सीओ काफी घगराय हुआ था कि काफी उड़ी पहने लोग इस कमपनी के सामने आ गए और काफी तेजाई से इस फार्मसूटिकल कमपनी के अंदर जाने लगे ये सबी लोग काफी ताकदवर थे और पुलिस इनको नहीं रोक पा रही थी और यहां की सेक्योर्टी दिख रहा था चूंग और यहां का डिरेक्टर पैशा डालता है कि पुलिस इनको शूट करो और पुलिस वालों को मजबूरन इनको शूट करना पड़ता है पर इन पर गोली का कोई भी असर नहीं हो रहा था गोली इन पर घलती थी यह नीचे गिरते थे पर फिर से उटके आगे बढ़ने लगते थे और जूंग इन दोरों को बचाने के लिए अपनी काड़ी में ले जाता है यह सभी मुर्दे छस्ते गिर रहे थे और तब भी यह चन फिर रहे थे जूंग अपनी पूरी कोशिश करता है इनको रोकने के लिए पर एक जगाप पर जाकर जूंग की गाड़ी खराब हो जाती है और यह सभी लोग इस आपमी को बहर ले जाते है और उस पे काफी जोर से हमला करते है और यह देगकर डारेक्टर जाता है ये मुर्देश डायेकटर को नहीं मारते क्योंकि डायेकटर के मरने का समय। नहीं था और अब अपना काम करने के बाद ये सभी लोग मिट्टी बनकर तूट जाते हैं और अपनी मौत को काफी करीब से देखने के बाद इस डारेक्टर की आंके खुल जाती है और वो अपनी कम्पनी के चेयर्मेन के पास जाता है और उससे कहता है कि हमको इस सभी से माफ क्या कर रहा और यहाँ पर दूसरी तरफ जिनका हस्पेंड जूंग भी इंफेक्टिट हो गया था और अब जूंग की आलत काफी खराग थी और किम जिस आदमी से सवाल पूछ रहा था उसका नाम था जेमिन जेमिन बताता है कि पार्क भी इन सभी सो लोग को मैनेज कर रह किम पूछता है कि उस आदमी की ट्रेस कैसी थी तब जेमिन कहता है कि उस आदमी की ट्रेस काफी अजीब सी थी और ऐसा लग रहा था कि वो एक इंडोनेशन है और किन ये बात बताता है पने टीम और जिन को और तब ही जिनको समझ में आता है कि वो आदमी जेमिन था वही स कमपनी का डिरेक्टर काफी उदास था और उसको काफी गिल्टी फीर हो रहा था और जब जिन उस आफिस के अंदर जाती है तब उसको वहाँ पर एक आकरती दिखती है और थोड़ा आगे बढ़ने पर कोई उन पर हमला कर देता है और तब उसको बचाने के लिए एक लड़की आती है ये लड़की कोई और नहीं दरासल सोजिंग थी जिसके बारे में जिन ने अपनी किताब में लिखा था सोजिंग को मालूम था कि ऐसे मुर्दों को कैसे मारते हैं और वो अपनी ताकत का इस्तमाल करके जिन और उसके साथियों को बचा लेती है जिन सोजिंग से पूचती है कि तुम इतने टाइम से कहा पर थी तब सोजिंग बताते है कि मैं जापान में थी और बुरी आत्मा को वश्म करने का मैजिक सीख रही थी और तब ही जिन का एक साथिया कर उसको बताता है कि उस फार्मसोटिकल कंपनी के डिरेक्टर ने सूसाइट कर लिया और उसके सूसाइट पर मी को बिलकुल भी बुरा नहीं लगता और वो डिसाइट करते है कि वो अपने पापा से माफी मंगवाईगी क्योंकि उसको अपनी कंपनी की इमेज साफ करनी थी और जब ये बात जिन को मालम चलती है कि उस फार्मसोटिकल कंपनी का चेयरमेन माफी मांग रहा तब वो काफी खुश होती है सोजिंग बताते हैं कि सब को शेमन कर रहा और जब सोजिंग अंदर पहुंसती है तब उसको एक आकरती दिखती है और जैसी वो उस आकरती को साफ कर देती है हमको दिखता है कि वो जगा काफी बड़ी है ये इस रिविक छलावा था और अब ये लोग शेमन को दूड़ने के लिए आगे बढ़ते हैं और दूसरी तरफ जिंग चेयर मैन के अपॉलजी को रिकॉर्ट कर रही थी और केमरे पर ती छेस ही अब यहाँ पर जिन नोटिस करती है कि जैसा की मी बोल रही वैसा ही उसके फ़ादर बोल रहे वो सिर्ब वैसे बोलने के लिए बोल रहे उनको सच में guilty feel नहीं हो रहा और जिन इस apology को telecast करने से मना कर देती है तब मी बोलती है तुमको उससे क्या मतलब तो अपना काम करो और यहाँ पर इन सबी को एक room मिलता है और जैसे एक आदमी उस room को खोलता है वहाँ से एक रोश्णी निकलती है और यह सबी लोग नीचे गिर जाते हैं और दूसरी तरफ यह चेर्मैन सही से माफी नहीं माँग रहा था उसको बिल्कुल भी guilty feel नहीं हो रहा था और यहाँ पर जिनका साथी किम उन लोग की बारे में चेक कर रहा था जिनकी उपर experiment हुआ था कि तभी कि मुआ पर देखता है जेसी की फोटो जिनकी नई केमरामेन और वो उसकी डिटेल जिनको बेशता है और जिन जेसी की सच्चाई जानकर हैरान हो जाती है क्योंकि जेसी भी एक मूर्ता थी और शेमन उसको कंट्रोल कर रहा और तभी जेसी के आतों का निशान शो होने लगता है और अब इस चेरमेन को मारने के लिए आगे बढ़ती है क्योंकि ये चेरमेन सही से माफी नहीं माग रहा था और जिस कमरे के अंदर से रोशनी निकली थी उस कमरे के अंदर होता है शेमन जी हाँ यही आदमी है शेमन जो कि सब को कंट्रोल कर रहा और उसके आसपास काला घीरा होता है और तभी यहाँ पर इनकी उपर अटेक हो जाता है और सोजिंग अपनी शक्तियों से इन मोर्दों को रोकने लगती है और मी अपने पापा को लेकर वहाँ से भाग जाती है पर जेसी उनका पीशा नहीं छोड़ती और सभी बोडिगार्ट को चकमा देकर उनके कमरे के अंदर खुश जाती है और यह चेर्मेर पूरी तरीके से डर जाता है और यहाँ पर सोजिंग शेमन के पास जाती है पर उसको शेमन के पास जाने में काफी प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि यहाँ पर फैली आत्माएं उसके पैर को पकड़ी थी पर वो काफी ताकत लगाकर शेमन की तरफ बढ़ती है और यहाँ पर जेसी इस चेर्मेर को छूने ही वारी होती है इतने में इस सोजिंग उस शेमन को रोक देती है और जेसी वही पर मिट्टी बन कर तूट जाती है और इस चेर्मेर को कुछ भी नहीं होता पर सोजिंग को यह महसूस होता है कि शेमन के अंदर काफी दुख है पर सोजिंग को शेमन का दुख महसूस होता है कि उसके साथ काफी बुरा हुआ और अपनी मौत को इतने करीब से देखने के बाद ये चेर्मेन डिसाइड करता है कि हम इस कंपनी को बंद कर देंगे पर मी ऐसा कभी नहीं चाहती थी और वो जेसी की उंगली को एक टिश्यू पेपर में लपेट कर अपने फादर की गार पर एक कट लगा देती है और उसके फादर भी इंफेक्टिट हो जाते हैं और वहीं पर मर जाते हैं और उसके बाद मी एक्टिंग करती है कि जैसे कि उसके फादर को जेसी ने मारा पर जिन को मालुम था कि उसके फादर का मडर किसने किया क्योंकि उसके फादर के कॉलर पर एक माइक था जिसने मी की बाते रिकॉर्ड कर ली और अब पूरी तरीके से एक्स्पोज होने के बाद मी को काफी गुस्सा आता है और अग जिन का आजबन डेटेक्टिव जूंग भी सही हो जाता है और अग कुछ समय बाद हमको एक सीन दिखाए जाता है जहाँ पर मी सी मिलने जिन आई थी दरासल मी के खिलाफ इतने ठोस एविडेंस नहीं मिले इसलिए उसको तीन महीने बाद रिहा कर दिया गया और जिन उससे आज भी चाहती है कि वो उन सभी विक्टम के परिवार से माफी मांगे और बस यही पर यह मूवी थी एंड उल्याती है आपको कह लगता है कि इस मूवी के अंदर गेम चेंजर कौन था जिन, जेसी, किंग, सोजिंग, जेमिन, या फिर शेमन आप जिस भी नाम को चुनोगे उसको चुनने की पीछे की वया भी बताना और अगर आपको ऐसे ही मूवी देखना पसंद है तो आप इस साइड बारे मूवी को भी देख सकते हो इसमें रशियन सोल्जर आकर एक यूक्रेणी टीचर की वाइफ को मार देते है और उसके बाद ये टीचर रशियन सोल्जर से कैसे बदला लेता यह आपको मालूम चलेगा मूवी के अंदर और ये मूवी काफी इंट्रेस्टिंग है